एवरीवन, आज हम नवंबर का करंट अफेयर कराएंगे। ये जो आपका लास्ट होगा करंट अफेयर का, क्योंकि अब आपका पता ही है कि सब सबका एग्ज़ाम है, तो अभी हम नवंबर का करेंगे। I hope सबने अक्टूबर तक तो कर ही लिया होगा, सोर्स बताने की ज़रूरत नहीं, आप सब इस चीज़ से अवेयर हैं। तो बिना फालतू का टाइम वेस्ट किए हुए सबसे पहले हम नवंबर का करंट अफेयर देख लेते हैं। तो पहला जो करंट अफेयर है वो है हमारा Malawi fest, festival unites refugees and locals. Malawi का कैपिटल है लिलोंगवे, ठीक है, जिसमें क्या होता है कि तुमानी फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जाता है मालावी में, और इस फेस्टिवल के द्वारा जितने भी रेफ्यूजीज़ हैं और लोकल्स हैं वो म्यूज़िक, आर्ट एंड क्राफ्ट के माध्यम से यूनाइट होते हैं और ये फेस्टिवल बनाते हैं। तो इतना गाना बजाना याद करने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस यही चीज़ ध्यान पे रखनी है कि Malawi festival, sorry Tumani festival कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है, तो मालावी में। That's it, nothing else. Okay, next जो हमारा है वो है Himalayan glacier lakes saw ten point eight one percentage area expansion from two from 2011 to 2024। ये किसके द्वारा बना बताया गया है? तो ये एक कमीशन है जिसका नाम है सेंट्रल वाटर कमीशन के द्वारा, उनके रिपोर्ट के द्वारा ये बताया गया है कि हिमालयन ग्लेशियर लेक्स जो है वो उसका एक्सपेंशन हो रहा है। एक्सपेंशन मतलब वो उसकी सरफेस एरिया बढ़ रही है, ठीक है, that's it. Then coming to the next, ये एक एक्स्ट्रा पॉइंट है तो प्लीज़ इसको इग्नोर करिएगा, ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट हम जो पढ़ते हैं वो है ऑर्फन ड्रग्स के बारे में, ठीक है। ये ऑर्फन ड्रग आपके न्यूज़ में देखा गया है। ये ऑर्फन ड्रग्स है मतलब ऑब्वियसली किसी मेडिसिन के फॉर्म में दिया जा रहा होगा और किसी डिजीज़ को ट्रीट करने के लिए दिया जा रहा होगा, राइट। तो ये जो ऑर्फन ड्रग हम देते हैं वो रेयर डिजीज़, रेयर डिजीज़ को ट्रीट करने के लिए, मतलब ठीक करने के लिए देते हैं। तो रेयर डिजीज़ क्या हो सकते हैं, जैसे जेनेटिक डिसऑर्डर, रेयर कैंसर्स और मेटाबॉलिक डिसऑर्डर, ठीक है। जेनेटिक डिसऑर्डर मतलब वही जो जेनेटिक जीन्स के वजह से, जीन के म्यूटेशन के वजह से। अगर म्यूटेशन वर्ड आपको पता हो, नहीं भी पता हो तो मैं बता देती हूँ। Mutation is nothing but a sudden change. आपके जीन्स के अंदर, जीन्स के अंदर जो भी आपके सडन चेंजेस होते हैं that is called mutation. और इन म्यूटेशन के वजह से ही जेनेटिक डिसऑर्डर होते हैं, मतलब जीन्स में अगला बदली हो जाती है चीज़ें जो नहीं हो, नॉर्मली जो नहीं होनी चाहिए वो हो जाती है, उसके वजह से जो भी डिसऑर्डर होते हैं that is genetic disorder, right. Rare cancers, जैसे कि पहले इतना नहीं जाता था, अब अलग-अलग तरीके के कैंसर is nothing but किसी भी आपके किसी भी सेल में आ, ये मतलब अनवांटेड ग्रोथ जो हो जाना उसको बोलते हैं कैंसर। तो पहले क्या होता था कि आपके किसी, पहले होता था कि पहले ब्लड कैंसर हो रहा है, ये कैंसर हो रहा है, वो अब क्या हो रहा है कि जस्ट because of human, इंसान का खान पीन या फिर रहन सहन, किस चीज़ में खाते हैं, वो सारी चीज़ के वजह से इन्फ्लुएंस हो के अब अलग अलग पार्ट्स में हमें कैंसर दिखने को मिल रहा है। किसी को किसी पार्ट में कैंसर हो जा रहा है, किसी को किसी पार्ट में कैंसर हो गया, तो वो उस पार्ट में कैंसर, उस बॉडी के पार्ट में कैंसर हो, मतलब उस बॉडी के पार्ट का जो एक स्पेसिफिक पार्ट है उस सेल में अनलिमिटेड ग्रोथ हो रहा है इस वजह से, तो that is called rare cancer. कभी देखा नहीं गया लेकिन अब उस एरिया में भी कैंसर हो रहा है, that is called rare cancers. फिर आता है मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स। तो मेटाबॉलिक वर्ड का मतलब ही होता है कि जैसे आपके काम करने की क्षमता जो होती है, मेटाबॉलिक, कितने आप मेटाबॉलिकली एक्टिव है जो हम कहते हैं, तो उनसे उनसे रिलेटेड जो डिसऑर्डर्स होती है वो मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स होते हैं। तो ये सारे तीनों जो है ना, ये एक एग्जाम्पल है रेयर डिजीज़ का, और इनको ठीक करने के लिए ऑर्फन ड्रग्स निकाला गया है। तो इतना बस सिंपल सा पूछेगा कि orphan drugs are introduced for treatment of which of the following, तो आपको वहाँ पे ऑप्शन दिया रहेगा, तो आपको समझ में आएगा, I hope आप अटेम्प्ट कर लीजिएगा। कमिंग टू द नेक्स्ट, ये है ड्यूकेन मस्कुलर डिस्ट्रोफी। ये एक जेनेटिक, रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर है जो एक फ्रेंच न्यूरोलॉजिस्ट के द्वारा निकाला गया है। उनके नाम में भी ये ड्यूकेनी हैं और इन्हीं के नाम से उन्होंने वो मस्कुलर डिस्ट्रोफी नाम दे दिया है उस चीज़ को। अब ये है क्या, डिस्ट्रोफी है क्या? एक्चुअली क्या होता है कि आपको पता है कि कोई एक ऑर्गन है, मान लो दिस इज़ अ ऑर्गन, ठीक है, ये एक ऑर्गन है। ऑर्गन किस चीज़ से बनता है? टिश्यू से बनता है। बहुत सारे टिश्यू किससे बन रहे हैं? तो सेल से। अगर इसको उल्टा करके मैं बताऊं, बहुत सारे सेल मिलके टिश्यू बनाते हैं, बहुत सारे टिश्यू मिलके ऑर्गन बनाते हैं। तो मान लो कि ये मजल, ये एक मजल है, ठीक है, ये एक मसल है आपका, राइट। इस मजल में बहुत मजल है तो टिश्यूज़ होंगे, बहुत सारे छोटे छोटे आपके क्या बोलते हैं सेल से बने होंगे, सेल्स भी होंगे। तो इनके बीच में एक प्रोटीन होता है। इन प्रोटीन में अल्ट्रेशन मतलब अगर चेंजेस आने लग जाती हैं तो जिसके वजह से क्या होता है कि मसल जो है वो धीरे धीरे वीक होने लग जाता है, ठीक है। अगर इनके प्रोटीन सेल्स के बीच में जो प्रोटीन होता है, इन प्रोटीन में अगर अल्ट्रेशन मतलब आपके जो चेंजेस होते हैं अगर वो आने लगे, ऑल्टर करने लगा, तो ये जो प्रोटीन के ऑल्टरेशन के वजह से हमारा जो मजल के सेल्स है वो वीक होने लग जाते हैं। मजल डीजनरेट होता है। डीजनरेट होना मतलब धीरे धीरे कम होना, ठीक है, ख़त्म होना, वीक होना, ये कह सकते हैं आप, ठीक है। इसी को बोलते हैं डिस, ये जो प्रोटीन है इस प्रोटीन का नाम है डिस्ट्रोफिन। प्रोटीन का क्या नाम है? डिस्ट्रोफिन। और ये प्रोटीन ही अगर कम हुआ, यही प्रोटीन के वजह से एक सेल दूसरे सेल को जोड़ के रखता था, लेकिन अब यही सेल अगर जोड़ के, यही अगर प्रोटीन कम हो गया तो ये सेल एक दूसरे से जुड़ेंगे कैसे? और इन्हीं के कम होने के वजह से यहाँ पे जो मजल्स के सेल्स हैं ये धीरे धीरे वीक हो जाते हैं एंड ओवरऑल जो पूरा मजल है वही वीक हो जाता है, ठीक है।
Next, Sukhvinder Sukhu launches water sports at Bilaspur Gobind Sagar lake. तो सुखबिंदर, सुखविंदर सुक्खू जो है वो हिमाचल प्रदेश के सीएम है, राइट। उन्होंने लॉन्च किया है, नया स्टार्ट किया एक वाटर स्पोर्ट्स। वो कहाँ किया है? बिलासपुर में गोविंद सागर लेक में, ठीक है। ये जो गोविंद सागर लेक है उसके बारे में यहाँ पॉइंट्स दिए हुए हैं। ये एक मैन मेड है, मतलब हम लोग ने मिलके बना, हम लोग मतलब मैंने, हमने नहीं, मतलब सरकार ने, ठीक है। मैन मेड रिजर्वायर है। ये रिजर्वायर लोकेटेड कहाँ है, मतलब कहाँ है? Una and Bilaspur district of Himachal Pradesh. तो बिलासपुर और उमा, ऊना डिस्ट्रिक्ट कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। और यहीं पे गोविंद सागर लेक बन, लेक है और गोविंद सागर लेक में वाटर स्पोर्ट्स को लॉन्च किया गया है। ये लॉन्च किया जा सकता है जैसे टूरिज्म के concept mind of point of view को दिमाग में रख के, ताकि टूरिज्म होगा तो लोग विजिट करेंगे तो उस स्टेट की रेवेन्यू इंक्रीज होगी, वो सारी चीज़ें आपको पता होगी, right. In the honour, it is named in the honour of Guru Gobind Singh which is the tenth Sikh guru. इनके नाम के, मतलब इनके बिहाफ पे ये चीज़ ये खोली गई है, जो हम किनके बिहाफ पे? गुरु गोबिंद सिंह के बिहाफ पे, जो कि टेंथ सिख गुरु हैं। इन इस पा-, इस लेक में जो पानी आता है, मतलब इस लेक में जो पानी है वो किस सोर्स से? भकरा, भकरा डैम से और सतलज रिवर से। ये एक one, one of the world's highest gravity dam, the Bhakra dam. तो highest gravity dam that is Bhakra dam is perched at an elevation of two to five point five metre above its lowest foundation. मतलब ज-, जो फाउंडेशन है, मतलब जहाँ है ये, ये डैम है, इससे इतना ऊपर है, that is called ये लो, इसको बोलते हैं फाउंडेशन। जहाँ पे बेस है उसको बोलते हैं फाउंडेशन, से इतना ऊपर है। तो इतना याद रखने की ज़रूरत नहीं है, मैंने एक्सप्लेनेशन के लिए बस बताया है। ये याद रखना है कि वाटर स्पोर्ट्स कहाँ इंट्रोड्यूस हुआ है, तो बिलासपुर गोविंद सागर लेक में इंट्रोड्यूस हुआ है। किसने इंट्रोड्यूस किया है? तो सुखविंदर सुक्खू ने जी ने किया है, जो कि हिमाचल प्रदेश के सीएम है। Coming to the next news, world's first wooden satellite developed in Japan. बस हेडिंग से ही क्वेश्चन बनता है कि पहला वुडन सैटेलाइट किसने डेवलप किया, तो जापान ने डेवलप किया। The world's first wooden satellite LignoSat built by Japanese researcher was launched into space in an early test of using timber in lunar and Mars exploration. तो जापान ने जो सैटेलाइट, जो सैटेलाइट का नाम है that is called as LignoSat. तो क्वेश्चन आपसे यही पूछेगा कि जो लिग्नोसैट है वो एक वुडन सैटेलाइट है जो जापानीज, अ, रिसर्चर्स के द्वारा बनाया गया है। और ये एक्चुअली बनाया, वुडन सैटेलाइट बनाने के पीछे उनका ऑब्जेक्टिव एक सिंपल बात में मैं बताऊँ तो वो यही है कि एक्चुअली हमारे स्पेस में, ये हमारा एक स्पेस है समझिए, इसमें बहुत सारे डेब्रीज होते हैं। डेब्रीज को हम अगर सिंपल लैंग्वेज में बोले तो वेस्ट।
तो ज़्यादा अगर स्पेस में डेब्रीज मतलब वेस्ट कलेक्ट हो जाएगा वो भी कहीं ना कहीं ख़राब है। तो इस चीज़ से फाइट करने के लिए जापानीज रिसर्चर्स ने लिग्नोसैट बनाया जो कि वुड का होगा, तो वो इतना ज़्यादा चीज़ें गंदी नहीं करेगी हमारे स्पेस में, और इस वजह से ये बहुत अच्छा एक इनोवेशन रहा इनके द्वारा, ठीक है। अब आते हैं next, Bob Khathing museum of valour inaugurated. तो बॉब खतिंग जो है वो है कौन, और उनके नाम पे एक म्यूजियम ऑफ वेलोर खोला गया है, और ये कहाँ खोला गया है, वो है अरुणाचल प्रदेश। कहाँ खोला गया है? अरुणाचल प्रदेश। ये बस याद रह रखना है आपको, क्योंकि यही क्वेश्चन बनाएगा, इतना ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनाएगा। जो भी आपके क्वेश्चंस बने थे वो जितना मैं पढ़ा रही हूँ उतने तक नवंबर इनफ है, उससे पहले बन गया होगा, क्योंकि हर क्वेश्चन बनाने वाले आदमी का एक माइंडसेट होता है और उन्होंने उसी माइंडसेट के अकॉर्डिंगली बनाया होगा। पीछे से जैसा जैसा आपको ऑलरेडी पीछे लेक्चर्स में बताया गया होगा कि क्या माइंडसेट है, पहले अक्टूबर का वो सोचते हैं सबसे ज़्यादा क्वेश्चन लेते हैं, फिर सितंबर, फिर अगस्त, ऐसे करके। तो नवंबर हम बना तो रहे हैं, पढ़ा तो रहे हैं, लेकिन बहुत कम दिन का ही बना रहे हैं, तो उसमें भी वो बहुत एकदम गिना चुना उठाएगा जो सबसे इंपॉर्टेंट है। जैसे लिग्नोसैट कहाँ के सीधा पूछ देगा कौन कौन सा कंट्री बनाया है या फिर किस चीज़ से बना हुआ है, बहुत अलग है ये चीज़, सिंपल ये पूछ देगा। तो ये इ-, इतना इनफ है, ठीक है ना। बॉब खतिंग जो म्यूजियम ऑफ वेलोर है ये कहाँ है, तो ये, अ, अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक है। और ये जो है during the world war two he became, वो हु ही, that is ये बॉब खतिंग के बारे में बोल रहे हैं, he became the first Manipuri to get the King's Commission. पहले मणिपुरी थे जिनको किंग्स कमीशन मिला था। Okay, next, Ningol Chakkouba festival celebrated with religious fervour and gaiety across Manipur. तो निंगोल चखुबा फेस्टिवल कौन सेलिब्रेट करते हैं? मणिपुर के, मणिपुरी या मणिपुर के लोग इस चीज़ को सेलिब्रेट करते हैं। सिंपल, ज़्यादा समझने और समझाने की ज़रूरत नहीं है इसमें। Next, Himachal urge centre to explore possibility of running trains on green hydrogen on Kalka Shimla heritage rail track. The Kalka Shimla Railway is a narrow gauge railway in Himachal Pradesh which traverses a mostly mountainous route from Kalka to Shimla. पहले ये ट्रेन कहाँ से कहाँ है? तो हिमाचल प्रदेश में है। कहाँ से कहाँ चलती है? कलका से शिमला चलती है। तो भैया इसका बात क्या है, टॉपिक क्यों दिया है? क्योंकि अब ये बोला जा रहा है और ये चीज़ सोचा जा रहा है इसको कि इस ट्रेन को हम ग्रीन हाइड्रोजन पे चलाएं। तो क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि इनमें से कौन सा ऐसा इनोवेट ये, अ, इनिशिएटिव लिया गया है किस ट्रेन पे जो ग्रीन हाइड्रोजन पे चलाने की बात की जा रही है, तो वो है कालका शिमला हेरिटेज रेल ट्रैक, जिनको ग्रीन हाइड्रोजन पे चलाने की बातें हुई जा रही है। और ये जो कालका शिमला नैरो गॉज रेलवे है ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में ऑलरेडी लिस्टेड है 2008 में ऑन ग्रीन हाइड्रोजन, क्योंकि ग्रीन हाइड्रोजन सबको पता है एक क्लीन सोर्स ऑफ एनर्जी है।
नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं हम लोग। Volcano erupts at Indonesia's Mount Lewotobi Laki Laki, ठीक है। अब ये सीधा पूछेगा, अब नाइन डेड हुआ, दस डेड हुआ, ये सब आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है इसमें, राइट। ये एक वॉल्केनो इरप्शन है, तो ये वो कौन सा वॉल्केनो है, तो वॉल्केनो का नाम है लिवोतोबी लाकी लाकी, ठीक है। लिवोतोबी लाकी लाकी जो ये एक वॉल्केनो है, ये कहाँ का है, सिंपल पूछेगा तो इंडोनेशिया। सो पूछ सकता है कि recently seen in news Lewotobi Laki Laki is is from which country और या it's belongs to which of the country, तो सीधा आप मारोगे Indonesia, answer correct, right. Then और ये जो है ना लेवोतोबी लाकी लाकी, ये आपका पैसिफिक रिंग ऑफ फायर में पड़ता है, जो आपको पता है कि जो country Pacific ring of fire में मतलब बिलोंग करती हैं, वहाँ पे अर्थक्वेक का जो ये है कह सकते हैं इंटेंसिटी कह सकते हैं या नंबर ऑफ अकरेंस कह सकते हैं, वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो वहाँ पे ऐसे कंट्रीज़ जो पैसिफिक रिंग ऑफ फायर में है, वहाँ पे वॉल्केनिक इरप्शन, इवन अर्थक्वेक भी वहाँ जाता है, लेकिन अभी हम यहाँ पे वॉल्केनो की बात कर रहे हैं, राइट। नेक्स्ट अब आते हैं कि three runaways Yana Yanami tribe children traced restore to a family. इतना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, एक नॉर्मल ये न्यूज़ था, बस ये ध्यान पे रखना है कि ये जो यानाबी ट्राइब मेंशनड है, ये ट्राइब है कहाँ का, तो ये ट्राइब है आंध्र प्रदेश का, ठीक है। कहाँ का ट्राइब है, आंध्र प्रदेश का। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है Yanadis are one of the major scheduled tribe of Andhra Pradesh, most vulnerable tribal group है। ये रनवे से एक्चुअली ये मिस हो गए थे, कुछ बच्चे मिसिंग थे यहाँ पे, तो ये यानाबी ट्राइब एक आपके न्यूज़ में है, तो पूछ सकता है, एक ट्राइब पे क्वेश्चन पूछता है वैसे भी कि यानाबी ट्राइब जो है ये किधर किस स्टेट से बिलोंग करते हो, तो आंध्र प्रदेश है, सिंपल सीधा आंसर है इसका। Prime Minister greets residents of Kerala on occasion of Kerala Piravi. तो एक फेस्टिवल है occasion of Kerala Piravi, right. एक ये जो प्राइम मिनिस्टर हमारे हैं श्री नरेंद्र मोदी, इन्होंने एक्स पे, मतलब सबको पता है एक्स क्या होता है, बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, that is Twitter जो अभी चेंज कर दिया गया उनका नाम। Kerala Piravi greeting, Kerala state is known for its mesmerising landscape, ये उन्होंने ट्वीट किया है। तो जो उन्होंने ट्वीट किया है वो केरला पिरावी पे ट्वीट किया है। ये बोला है कि जो केरला का लैंडस्केप है, लैंडस्केप कह सकते हैं उनकी धरती बहुत सुंदर है, बहुत अच्छी है, वहाँ का क्लासिकल चीज़ें बहुत अच्छा है, आर्ट अच्छा है, क्राफ्ट अच्छा है, मतलब कहीं ना कहीं केरला की ब्यूटी को रिजेंबल करने के लिए या फिर उनको उनकी अच्छाइयों को दर्शाने के लिए उन्होंने यहाँ पे एक स्टेटमेंट दिया है। तो सिंपल पूछेगा कि केरला पिरावी किधर का है, तो नाम से पता चल रहा है कि अपना केरला का है, right. Prime Minister greets resident of Chhattisgarh on the state foundation day. तो स्टेट फाउंडेशन क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि स्टेट फाउंडेशन डे पे प्राइम मिनिस्टर ने किन स्टेट्स को ग्रीट किया है, तो that is Chhattisgarh, ठीक है, याद रखना है स्टेट फाउंडेशन डे पे छत्तीसगढ़ को प्राइम मिनिस्टर ने ग्रीट किया है, ठीक है। Now Prime Minister Shri Narendra Modi expresses condolences Condolences on the passing of Shri Narayana. Condolences मतलब दुख दिखाना होता है, और श्री नारायणा जिनकी डेथ हो चुकी है उन, उनके लिए वो दुख प्रकट करते हैं नरेंद्र मोदी। और श्री नारायणा को भल्लू भाई भी बोल, बोला जाता है, मतलब प्यार से बोलते हैं। और ये आप है कौन श्री नारायण? ये एक इंडियन पॉलिटिक्स और एक सोशल सर्विस है, जिनको, जिनका निक नेम भल्लू भुलाई भाई, सॉरी राइट, भुलाई भाई। तो बस याद रखना है कि श्री नारायण को, श्री नारायण जी को भुल्लो भाई भी बोलते हैं। उनके डेथ पे प्राइम मिनिस्टर ने ग्रीड वो दिखाया, कंडोलेंस दिखाया है। That's it. Next coming to the next, PM extends best wishes to Bhasha Gaurav Saptah. ये कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है, इतना ही समझना है, आसाम में सेलिब्रेट किया जाता है। That's it. Okay, कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है तो आसाम में। भाषा गौरव सप्ताह कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है, आसाम में, बस, ठीक है। A storm, a solar storm is a sudden explosion, explosion of particles, energy, magnetic fields and material blasted into solar system by the sun. Obviously solar क्या होगा, सन। तो सन के बस, सन के कुछ ब्लास्ट करने से, सन के फटने से, या वो जो पार्टिकल्स वो एमिट करता है या जो प्रोडक्ट्स वो एमिट करता है उसके बारे में, तो उसने क्या क्या एमिट किए, एक्सप्लोजन, पार्टिकल्स के एक्सप्लोजन हुए, कुछ एनर्जी भी निकला, कुछ मैग्नेटिक फील्ड्स भी निकले, तो बस यही है, मटेरियल ब्लास्ट हुए सोलार सिस्टम में, ठीक है। The sun's corona is the outermost part of the sun's atmosphere. Sun के एटमॉस्फेयर, हर, हर चीज़ का एक एटमॉस्फेयर होता है, आप जहाँ रह रहे हो आपका वो एक एटमॉस्फेयर है, वैसे ही सन जहाँ पे प्लेस्ड है उसका भी खुद का एक एटमॉस्फेयर है, तो उसके जो एटमॉस्फेयर और उसका जो आउटर एटमॉस्फेयर उसको बोलते हैं सन्स कोरोना। तो पूछ सकता है sun's corona is the sun, is the part of sun's inner most, outer most, जो भी पूछ सकता है, ठीक है। तो आउटर मोस्ट है, इतना कॉमन सेंस है तो पता होना चाहिए आप लोग को। The corona is usually hidden by the bright light of the sun surface. जो ये कोरोना इसका आउटर मोस्ट पार्ट है वो खुद इसकी खुद जो ब्राइट लाइट है उससे वो ढका हुआ है, ठीक है। तो इसमें स्टार पॉइंट यही था कि सन कोरोना जो है वो आउटर मोस्ट पार्ट है, that's it. India and Cambodia commences inaugural joint tabletop exercise that is SINBAX in Pune. तो इंडिया और कंबोडिया एक जॉइंट टॉप एक्सरसाइजेस कर रहा है जिसका नाम है सिनबैक्स, और कर कहाँ रहा है तो पुणे। तो पूछ सकता है सिनबैक्स किसके बीच में है, तो इंडिया और कंबोडिया, राइट। और ये पुणे में हो रहा है, बस यही पूछेगा। Then coming to next, stimulating extra terrestrial life, ISRO's analogue mission begins in Ladakh. ये मैं आपको बताती हूँ, एक बार मैं पढ़ देती हूँ फिर पता चलेगा। The mission's objective is to replicate conditions of living in an inter interplanetary habit, tackling the potential obstacles that astronaut may face on future deep space mission. Actually क्या होता है, जो भी एस्ट्रोनॉट्स हमारे डीप स्पेस मिशन में जाते हैं उनको वहाँ पे क्या दिक्कतें होती हैं, मतलब ऑब्स्टिकल्स मतलब दिक्कत, ठीक है, उनको वहाँ पे क्या दिक्कत होती है, जो भी चीज़ें हैं, ये लोग क्या करेंगे, वो वैसा एक पूरा सिनेरियो क्रिएट करेंगे लद्दाख में, काइंड ऑफ एक्सपेरिमेंट कह सकते हो, ट्रायल कह सकते हो, जो भी चीज़ें कह लो आप, ठीक है, सिनेरियो क्रिएट करेंगे जिस सिनेरियो से वो पता करेंगे कि एस्ट्रोनॉट्स को डीप स्पेस मिशन में क्या-क्या दिक्कत आ रही है। अगर दिक्कत पता चल जाएगी तो सोल्यूशन पता चल जाएगा, तो इसके लिए ये है, ठीक है, सिर्फ इतना समझना है आपको। Now Bibek Debroy, chairman of PM's Economic Adviser Council and top economist, passes at 69. अब ये 69 में पास हुए हैं, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। बिबेक देबरॉय जो पीएम के इकोनॉमिक एडवाइज़र काउंसिल के थे, वो बस आपको याद रखना है, दैट्स इट, कि बिबेक देबरॉय कौन थे और, और इनकी डेथ हो चुकी है, बस बिबेक देबरॉय कौन थे यही आपको याद रखना है। How remote sensing system lidar, तो ये लिडार क्या है, एक रिमोट सेंसिंग सिस्टम है, हम हेडलाइन से ही समझ लिए। Helped discover a lost Mayan city, ये एक रिमोट सेंसिंग है। तो रिमोट सेंसिंग क्या होता है, पता चल, पता चल सकता है कि हम अगर रिमोट सेंसिंग के द्वारा हम पता कर सकते हैं, आपको पता भी होगा एग्रीकल्चर में भी ये रिमोट सेंसिंग एंड ऑल आज के डेट में तो हर चीज़ में यूज़ होता है, तो मेनली ये पता क-, करने के लिए यूज़ होता है। तो इस लिडार के हेल्प से हमने एक लॉस्ट मयान सिटी है, मयान सिटी लॉस्ट कह लो या फिर आज तक वो दिखा नहीं, हिडन था, उसको ये जो लिडार सिस्टम ने है उसको डिस्कवर किया, या उससे इस, इस, इस लिडार सिस्टम की वजह से हमें वो दिखा है, पता चला है, ठीक है। लिडार है क्या, एक light detection and ranging remote sensing technology है, जो क्या यूज़ करती है, uses light in the form of pulsed laser to measure ranges, ranges in the sense of distance, ठीक है, रेंज मतलब डिस्टेंस, कितना रेंज है, तो कितने रेंज तक देख सकता है। तो ये जो लिडार है ये यूज़ किया गया है आपको एक मयान सिटी जो लॉस्ट किया, लॉस्ट था या फिर हिडन था, उसको यूज़ करने, उसको ढूँढने में। और इसका फुल फॉर्म है लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग। ये पूछ लेना क्योंकि पिछले बार चैट जीपीटी में जी स्टैंड्स फॉर पूछा था, तो लिडार में पूछ सकता है what is the full form, इसका एब्रीवेशन मतलब दे देगा और पूछ देगा आपको। तो आप ये देख लेना एक बार कि ये इसका क्या फुल फॉर्म है। और इसमें जो लाइट यूज़ होता है वो किस फॉर्म में होता है, तो पल्स लेज़र फॉर्म में यूज़ होता है, ठीक है। तो स्टार पॉइंट अपना यही है कि लिडार का फुल फॉर्म क्या है, तो ये यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये कौ-, क्या यूज़ करके मेजर करता है, तो वो एक पल्स लेज़र यूज़ करके मेजर करता है। देखो यहाँ पे लिखा है scientist have detected a lost Mayan city hidden for centuries. Hidden है या तो वो छुपा हो बोल सकते हो, या फिर वो गुम हुआ था, मतलब गुम था, अभी तक पता नहीं चला, तो वो हम लिडार के थ्रू पता किए, बस यही है। छुपा है ये है, ये ध्यान पर लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। By the dense Mexican jungle using lidar, तो ये मयान सिटी जो है वो मैक्सिकन जंगल में था, जो अभी तक पता नहीं चला था, और लिडार के थ्रू इनको पता चल गया। अब आते हैं long term exposure to arsenic in water में इंक्रीज अ कार्डियोवैस्कुलर डिजीज। तो आर्सेनिक इज अ मेटल, ठीक है। ये इसके अगर ये जो इसका एक्सपोजर पानी में ज़्यादा, मतलब ये पानी में इसका जो कंटेंट है वो ज़्यादा अगर है, और वो जैसे कि लोग पी रहे हैं उसको फिल विदाउट फिल्ट्रेशन या जो भी चीज़ अगर उसका रिमेन्स आपको पानी में मिलता है तो उसके वजह से आपको जो डिजीज़ होती है दैट इज़ कॉल्ड एज, आपको नहीं होती, दिल पे मत ले लेना, इन जनरल मैं बोल रही हूँ, राइट। वो होता है जो डिजीज़ होता है that is called as cardiovascular diseases. तो कार्डियोवैस्कुलर डिजीज वेरी कॉमन जो हार्ट डिजीजेस होते हैं उसको बोलते हैं कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेस, ठीक है। हार्ट अटैक या cardiac arrest, anything, it can be anything, कोई भी फॉर्म जो कार्डियो हार्ट से जो भी डिजीज़ होती है that is called cardiovascular diseases, ठीक है। और हार्ट में जो टिश्यू होती है वो भी कौन सी होती है, कार्डियक टिश्यू, ये याद रखना आप लोग, ठीक है। और ये एक्चुअली देखा गया है कि आर्सेनिक को देखा, आर्सेनिक देखा गया कि पानी में अक्रॉस 21 स्टेट्स में ये देखा गया कि ये मिला है, वेस्ट बंगाल, आसाम, बिहार, उत्तर प्रदेश एंड ऑल, कर्नाटका, पंजाब, इनके पानी, पंजाब, इनके पानियों में देखा गया कि आर्सेनिक का कंटेंट मिला है। Russia Satan 2 missile dubbed as most destructive weapon on earth, here is all about it, ठीक है। तो ये जो सैटन, सैटन 2 मिसाइल है ये किसका है, इतना ही पूछेगा, तो ये रशिया का है, ठीक है। Russia is set to deploy the R S twenty eight Sarna, Sarmat intercontinental ballistic missile known as Satan 2 to replace older missile. तो रशिया दूसरे, मतलब पहले जो उसके पुराने मिसाइल को रिप्लेस करने के लिए वो सटन टू, सैटन 2 मिसाइल इंट्रोड्यूस किया है, जो कि एक इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। Next, F S S I classify packaged drinking water as high risk food category. तो जो ड्रिंकिंग वाटर हमारे पैक में आती है ना, जैसे, अ, बिस्लेरी, किनली एंड ऑल, तो इनको हाई रिस्क फूड कैटेगरी में डाल दिया गया है। अब किसको, किसने डाला है, एफ एस आई से। किसको डाला है, पैकेज ड्रिंकिंग वाटर में। किसमें डाला है, हाई रिस्क फूड कैटेगरी में डाला है। बस इतना ही। ज़्यादा से ज़्यादा आप जाइए तो ये आपको समझना पड़ेगा कि एफ एस एस आई का फुल फॉर्म क्या है, food safety and standards authority of India. बस। नेक्स्ट आते हैं तो अबाउट वध, वधावन पोर्ट के बारे में हम पढ़ते हैं। वधावन पोर्ट, ये वधावन पोर्ट है वो डेवलप्ड किया गया, ये एक all weather greenfield deep draft major port है पहली बात, और ऑल वेदर पोर्ट है, ठीक है, मेजर पोर्ट है और ऑल वेदर पोर्ट है। है कहाँ, तो ये महाराष्ट्र में है और पलघर डिस्ट्रिक्ट में है। तो पलघर डिस्ट्रिक्ट तो इतना कंसाइ, इतना प्रिसाइजली नहीं पूछेगा, बट इतना ज़रूर पूछ सकता है कि ये है कहाँ, तो ये महाराष्ट्र है, ठीक है। नाउ हवासोंग 19 एक North Korea test fires new solid fuel missile known its implication and significance. North Korea recently declared that its successful test fired its latest intercontinental ballistic missile, the Hwasong 19. तो हवासोंग 19 है क्या? इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। है क्या? इंटरकॉन्टिनेंटल है। कौन है? हवासोंग है। <clears throat> कहाँ का है? नॉर्थ कोरिया का है। फिर से बोलते हैं, हवा सॉन्ग क्या कहाँ का है? नॉर्थ कोरिया का है। है क्या? तो भाई मिसाइल है। कौन सी मिसाइल है? तो इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। बस इससे ज़्यादा नहीं पूछेगा। हाँ एक चीज़, इसका जो फ्यूल है वो सॉलिड फ्यूल मिसाइल है, ये याद रखिएगा, बस इससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। <clears throat> Indian Army Special Forces contingent departs from Indonesia for joint exercise Garud Shakti. तो गरुड़ शक्ति जो है वो किसका है? तो इंडोनेशिया का है। ओके, ठीक है, तो गरुड़ शक्ति किसके किसके बीच में है? तो इंडिया इंडोनेशिया का जॉइंट एक्सरसाइज है। इंडिया इंडोनेशिया का जॉइंट एक्सरसाइज है। क्या है? गरुड़ शक्ति। ठीक है, और ये एक जॉइंट स्पेशल फोर्स एक्सरसाइज है गरुड़ शक्ति। बस इतना ही याद रखना है कि गरुड़ शक्ति किसके किसके बीच में, तो इंडिया इंडोनेशिया, इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में है। India joins ARIN AP steering committee to assume presidency and host annual general meeting in 2026। तो ये एरिन का फुल फॉर्म क्या है भाई? Asset recovery interagency, inter agency network Asia Pacific. ठीक है, मैं फिर से बोल देती हूँ, asset recovery inter agency network Asia Pacific. तो आपसे बस इतना ही पूछेगा कि एरिन का फुल फॉर्म क्या है, ठीक है, और इंडिया इसकी प्रेसिडेंसी को कब होस्ट कर रहा है 2026 में, और ये है किसके लिए? तो tackling the proceeds of crimes in the Asia Pacific region. Asia Pacific region में जो भी क्राइम है उनको टैकल करने के लिए है। सो, ये हमारा आखिरी लेक्चर ख़त्म होता है यहाँ। I hope थोड़ा नया वर्जन, नया आवाज़, नया एक्सप्लेनेशन आपको मिला होगा। I hope आपको समझ में आया हो, पसंद भी आया हो। कुछ भी दिक्कत आया हो तो प्लीज़ कमेंट, ठीक है। बाकी ये हमारा आज का एंड होता है और आपके प्रिपरेशन बहुत अच्छी होगी, हमें पता है, अपने पे बिलीव रखिए, जैसा जाएगा सब। अब आपने जितना करना था साल भर कर लिया है, वहाँ पे चार ऑप्शन रहेगा, उसी में से आंसर आपको ढूंढना है और आपका जो दिल कहे आप उसी के सुनिएगा, ठीक है। थोड़ा सा दिल, थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा, क्योंकि एक अनकॉन्शियस माइंड में, एक अनकॉन्शियस कॉन्शियस माइंड में आपके कहीं ना कहीं होगा और जो आंसर लगेगा उसी को टिक मारिएगा। जितना इंपॉर्टेंट था हमने यहाँ पे बता दिया, I hope समझ में आया होगा। All the very best to everyone, ठीक है। मिलते हैं कुछ नया, और अब तो एग्ज़ाम के बाद ही मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।